Japanese language सीखते सीखते उसमें करियर किस तरह से बनता है, या Japanese language के साथ हमें कुछ और करने की ज़रूरत है, या Japanese language में कुछ ऐसे सवाल जो कि थोड़े से अटपटे होते हैं, क्योंकि अटपटे नहीं क्योंकि उन स्टूडेंट्स को तो अभी पता नहीं है, तो इसलिए मैं कहूँगा कि थोड़े से जवाब देना जिनका मुश्किल हो सकता है वो वो क्वेश्चंस के आंसर आज मैं इस वीडियो में देना चाहता हूँ। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो स्टूडेंट्स ने हमसे पूछा कि Japanese language अगर मैं सीखना शुरू करूं तो क्या मुझे इसके साथ भी और कुछ सीखने की ज़रूरत है, जैसे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग वगैरह। तो आ, इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो स्टार्टिंग में अच्छे लगते हैं सुनने में कि अच्छा मैं Japanese language में करियर स्टार्ट कर रहा हूँ तो अगर मैं IT sector में भी कुछ सीखूँ तो मुझे फ्यूचर में जॉब्स अच्छी मिल सकती हैं। बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन इसका पहले मैं जवाब देना चाहता हूँ कि स्टेप बाय स्टेप चलिए तो आपके लिए बहुत बहुत अच्छा रहेगा, बहुत बेटर रहेगा। पहले अगर आपने Japanese language को सीखना शुरू कर दिया, उससे उसकी स्टडी से आप कंफर्टेबल हो गए, तो आप Japanese language की तरह ही दूसरी किसी टेक्निकल स्किल को सीख सकते हैं, क्योंकि एक बार आपने वो पैटर्न समझ लिया कि किस तरह से आ, कोई नई चीज़ को आ, सीखा जाता है। या देखिए स्कूल में भी जैसे हम स्टार्ट करते हैं, बच्चे पढ़ना शुरू करते हैं क ख ग ए बी सी डी, तो वो टाइम जो होता है ना वो बहुत छोटे का होता है, हम भूल जाते हैं वो चीज़ें कि एक नए स्किल को याद करना, एक नए स्किल को सीखना किस तरह से होता है। तो पहले मैं कहना चाहता हूँ कि स्टेप बाय स्टेप चलिए। Japanese language का बेसिक लेवल होता है एन फाइव, उसको क्लियर करिए, उसके बाद एन फोर क्लियर करिए। अगर आप एक ही बार में एग्जाम्स को क्लियर करते जा रहे हैं तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ आप कैपेबल हैं दूसरे टेक्निकल स्किल को पैरेलली सीखने के लिए, क्योंकि इसके में काफ़ी मेहनत की ज़रूरत पड़ती है। ऑब्वियसली अगर आप नई लैंग्वेज सीख रहे हैं, उधर से आप नया टेक्निकल स्किल सीख रहे हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि दोनों ही चीज़ें आप छोड़ दें। हाँ, एक चीज़ और इसमें मैं ऐड करना चाहता हूँ कि आपको टाइम मैनेजमेंट करने की काफ़ी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जिस तरह से जैसे सेकंड क्वेश्चन हमारे पास एक और स्टूडेंट का है कि सर मैं अमेज़न में काम करता हूँ तो क्या मैं Japanese language सीख सकता हूँ, ऑनलाइन सीख सकता हूँ, थोड़ा सा उसके लिए आ, मतलब आप मुझे गाइड करिए। तो मैंने कहा बिल्कुल आप सीख सकते हैं ऑनलाइन, लेकिन आपको अपना टाइम मैनेजमेंट करना पड़ेगा कि डेली कम से कम एक घंटा, डेढ़ घंटा या दो घंटे कम से कम निकालने पड़ते हैं। तो जॉब करते करते डेली टाइम निकाल पाना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। और उसी स्टूडेंट्स उसी स्टूडेंट ने मुझे साथ में ये पूछा कि हमारी कंपनी में काफ़ी टेक्निकल स्किल की भी जॉब्स आती है जिनको Japan भेजा जाता है, थोड़ी सी Japanese आए तो आ, मतलब थोड़ी सी Japanese अगर वो सीख ले। तो मैंने उनको समझाया कि देखिए सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन पहली बात उनकी टेक्निकल स्किल होती है, एक्सपीरियंस होता है, तभी उनको Japan भेजा जाता है। और कम से कम Japanese language का N3 level क्लियर हो उनका, ठीक है। और अगर N3 level की बात की जाए तो मैंने पिछले ही वीडियो में बताया कि खाली बोलने का नहीं, आ, मतलब खाली सर्टिफिकेट नहीं, स्पोकन लैंग्वेज भी आपको N3 level जितनी आनी चाहिए, तभी इन चीज़ों में आप आगे जा सकते हैं, ठीक है। तो सुनना काफ़ी, सुन के काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन सिलेक्शन हो, हो पाना काफ़ी मुश्किल होता है, ठीक है। तो मैं आपको डिमोटिवेट नहीं कर रहा, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है तो आप बहुत अच्छे लेवल तक जा सकते हैं। ये बातें झूठी नहीं है, आप वेरीफाई करिए इन चीज़ों को। और अगर आप खुद अपना ऐसा टारगेट बना सकते हैं कि टेक्निकल स्किल भी मुझे आता है, मुझे जॉब का एक्सपीरियंस भी है और मुझे Japanese language भी आती है, तो आपको बहुत बहुत अच्छा करियर बन सकता है। ये चीज़ें खुद आप गूगल पर सर्च करके पता लगा सकते हैं और ये देख सकते हैं कि कितनी उनकी सैलरी होती है, उनकी मंथली सैलरी कितनी होती है। और अगर वहीं Japan में ही दो साल या तीन साल अगर उनको एक्सपीरियंस हो गया तो उसी कंपनी में या फिर किसी दूसरी कंपनी में उनको उससे डबल सैलरी या और अगर उसको नंबर में, मैं एब्सोल्यूट नंबर में आपको बताऊं तो जापानीज येन को आप पाँच लाख या छः लाख का अमाउंट जो होता है वो पर मंथ की उनकी सैलरी होती है जापानीज येन की, जो कि अगर कन्वर्ट करें तो अभी 2023 में इसका कन्वर्जन लगभग तीन लाख के आसपास आएगा रुपए में, इंडियन रुपए में, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी मोटिवेशन होनी चाहिए कि मैं दोनों चीज़ों को साथ साथ सीखूं। लेकिन स्टार्टिंग के लिए मैंने आपको बता दिया कि क्योंकि दोनों ही चीज़ें सीखना आप इकट्ठा शुरू करके दोनों ही चीज़ें छोड़ना दें तो स्टेप बाय स्टेप आपको जाना चाहिए। एक और क्वेश्चन हमारे पास आया स्टूडेंट का कि अगर मैं स्टडी वीज़ा पर Japan जाऊं स्टडी करने तो क्या मुझे पार्ट टाइम जॉब मिल जाएगी? वैसे तो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस के आंसर आंसर्स मैंने पिछले videos में काफ़ी बार बताए, लेकिन एक बार मैं फिर से बताना चाहता हूं कि स्टडी वीज़ा पर जाना ही काफ़ी मुश्किल तो नहीं, लेकिन काफ़ी टाइम टेकिंग होता है, क्योंकि आपको पहले N3 level तक एटलीस्ट N4 clear हो तो आपके प्रॉस्पेक्ट्स बढ़ जाते हैं वीज़ा मिलने के, ठीक है। उसके बाद फिर आप ये पार्ट टाइम जॉब वगैरह के बारे में सोचिए। पार्ट टाइम जॉब लेने में भी आपको स्पोकन जापानीज आनी चाहिए, एटलीस्ट बेसिक जापानीज आनी चाहिए। जैसे कि मैं आता हूँ, जाता हूँ, मैं इतने बजे उठता हूँ, मैं खाना खाने में ये ये पसंद है, जो मेरा ऑफिस है उसमें ये ये काम होता है। तो इस तरह की लैंग्वेज आपको जापानीज स्पोकन लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, तभी आपको पार्ट टाइम जॉब Japan में मिल सकती है। लेकिन यूजुअली स्टूडेंट्स ले ही लेते हैं क्योंकि वो इतने प्रेशर में होते हैं, क्योंकि वहाँ पर लिविंग एक्सपेंसेस भी उनको निकालने हैं, स्कूल फीस भी भरनी है, तो स्कूल भी उसमें हेल्प करता है पार्ट टाइम जॉब्स लेने के अंदर, तो इतना ज़्यादा कुछ मुश्किल काम नहीं है, ठीक है। तो पहली चीज़ कि आप आ, मैं फिर से इसका आंसर एक समराइज वे में देना चाहता हूँ कि आप पहले ये सोचिए कि मुझे पहले स्टडी वीज़ा एक्वायर करना है, उसी के लिए ही बड़ी सारी क्वालिफिकेशंस वगैरह चाहिए होती है। बाद की बात होती है स्टडी वीज़ा मिलना, क्योंकि Japan का जो एनवायरनमेंट है, Japan का जो वर्क स्टाइल है, Japan का जो सिस्टम है, वो बिल्कुल अलग है इंडिया से, ठीक है। वहाँ पर लोग हेल्पफुल होते हैं और लेकिन वो एक सिस्टम से चलते हैं, जो रूल्स बने हैं उसके हिसाब से चलते हैं। तो आप उन रूल्स को सीख लीजिए, समझ लीजिए, तो आप वहाँ पर एक्सपीरियंस करेंगे कि एग्जैक्टली इसी तरह से हमें अपनी लाइफ को चलाना होता है, उसमें कोई रूल चेंज करके आप नहीं चला सकते।
तो आप आज से ही सीख जाएंगे। अगर पहले इंडिया में ही बैठ के अगर आप सीख गए, ठीक है, अपने इंस्टीट्यूट में जिसमें भी आप Japanese language पढ़ते हैं वहाँ पर उनसे पूछिए कि हमें Japan की भी इंफॉर्मेशन आप साथ साथ बेसिक देते रहिए। Japan की इंफॉर्मेशन आप गूगल से भी आप ढूंढ ढूंढ के अपनी हॉबी बनाइए कि मुझे सीखना है, तो आप बहुत बहुत फ़ायदे में रहेंगे। Japanese language सीख के फिर आप अपने आप खुद ही अपना करियर बना सकते हैं, चाहे इंडिया हो चाहे Japan. एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें स्टूडेंट्स ने हमसे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि Japan में अगर मैं रहने लग गया, स्टडी मेरी कंप्लीट हो गई, तो मुझे किस तरह से जॉब मिल सकती है, कैसे मैं जॉब ढूंढूं और उस जॉब को लेने के लिए मेरा कौन सा लेवल होना चाहिए, मुझे कितनी पढ़ाई करनी चाहिए Japanese की। तो इसका मैं फिर से यही बात कहूँगा कि ये बहुत आगे का स्टेप है, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी समरी बता देता हूँ कि Japan में जॉब लेना उतना मुश्किल नहीं है जितना लोग बोलते हैं। इंटरनेट पर जितना लोगों ने बोला हुआ है या आसपास में सोशल मीडिया पे लोग बोलते हैं, तो इतना मुश्किल नहीं होता। अगर क्योंकि देखिए आपको Japanese language एक नेटिव से बात करना काफ़ी एक्सपीरियंस हो गया हो गया होगा अगर आपने एक साल Japanese language वहाँ पे पढ़ी है, तो यही चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर आपके पास बीसीए की डिग्री है, एमटेक की डिग्री है, बीटेक की डिग्री है, तो वो बाद की बात है, वो उतना मैटर नहीं करेगा Japan में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको Japanese language बोलनी आती है या नहीं आती है, या एटलीस्ट जो कुछ टेक्स्ट वगैरह है या साइन बोर्ड्स वगैरह हैं वो रीड करने आते हैं ये हैं या नहीं आते हैं, या एटलीस्ट एक नेटिव से आप जिसको निचिजो Kaiwa कहते हैं वो कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि बेसिक डेली लैंग्वेज, ठीक है, शॉपिंग वगैरह की लैंग्वेज, ट्रैवल वगैरह की लैंग्वेज आप कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट होता है। जॉब लेने के लिए इंटरव्यू के आप बहुत सारे videos हैं, मैंने भी इंटरव्यू videos बनाए हैं, आप वो देख सकते हैं। वो Japan का ही Japan का ही फॉर्मेट है, वो एज it is ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ऐसे ही उनका आंसर दिया जाता है, तो आप वो प्रैक्टिस बड़े आराम से कर सकते हैं अगर आपको थोड़ी सी स्पोकन Japanese आ गई और आपका लेवल कम से कम N2 या N1 तक का है JLPT के हिसाब से, ठीक है। अगर आपका N2 क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है, Japan में जॉब आपको बड़े आराम से मिल सकती है अगर आपने Japanese language पढ़ी है। इंडिया में बैठे बैठे अगर आपको N2 लेवल है और Japan में मुझे जॉब ढूंढनी है तो काफ़ी मुश्किल हो सकती है अगर आपको कोई टेक्निकल स्किल नहीं है। अगेन वो टेक्निकल स्किल के ऊपर आ जाता है विद एक्सपीरियंस। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने आपके क्वेरीज, आपके क्वेश्चंस मैं सॉल्व कर पाया हूँ थोड़े बहुत, और थोड़े बहुत आपके दिमाग में और भी क्वेश्चंस होंगे तो ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उनको सेलेक्ट करके इकट्ठा करके एक और वीडियो मैं बनाऊंगा। आपके क्वेश्चंस को मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आंसर करने की। और साथ के साथ फाइनली मैं बताना चाहता हूं कि Japanese language सीखने का बेस्ट ज़रिया, बेस्ट माध्यम है nihongomax डॉट कॉम, जिस पर आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक, n5 से लेकर N1 तक, Kaiwa से लेकर बिजनेस Japanese तक सब कुछ सब कुछ मिल, मिलेगा with Hindi explanation in 5000 audios. Thank you so much.